आपने लोगों की एक कम्प्लेन अक्सर सुनी होगी कि उनका इन्वर्टर तो ठीक है पर बैटरी में बार-बार प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। एक तो बैटरी पहले से ही महेंगी होती है और उसकी लाइफ भी लिमिटेड होती है। इसके इलावा बैटरी बैक अप कम देता है और बार-बार पानी डालने की ज़़रत परती है। बैटरी ठीक से चार्ज नहीं होती और बिजडी का बिल भी बढ़ने लगता है। ये सारे प्रॉब्म्स आपके बैटरी के वज़े से नहीं बलकि आपके घर में लगे इनवर्टर की वज़े से होती है। नॉर्मल इनवर्टर सर्दी और गर्मी में बैटरी को एक जैसे वोल्टेज और करन से चार्ज करता है। इसे थोड़ा डीटेल में समझते हैं. Normal Inverter जिसमें Automatic Temperature Compensation याने की ATC का फीचर नहीं है, इसमें एक Boost Voltage सेट हो जाती है, usually 14.4 Volt. अगर किसी के घर में एक 12 Volt की Tubular Battery installed है, तो ये Battery फुल चार्ज होने पे 14.4 Volt पे आ जाती है, जिसके बाद Battery और चार्ज नहीं लेती, इस Value को Boost Voltage कहते हैं. ये Value इसलिए सेट की जाती है, ताकि Battery ओवर चार्जिंग की कंडिशन में ना जाए. पर Normal Inverter एक बहुत बड़ा फाक्टर इग्नोर कर देती है, जो की है बाहर का Temperature. इस Inverter में 14.40 की Boost Voltage 25 degree Celsius पे सेट होती है, पर पूरी दुनिया में ऐसी कोई भी जगय नहीं है, जहां पे 25 degree Celsius का Temperature constant रहता है. जब बाहर का Temperature 40 degree Celsius होता है, तो हम इस चार्ड पे देख सकते हैं कि बैटरी को फुल चार्ज होने के लिए 14.13 के Boost Voltage की ज़रूरत परती है, पर Normal Inverter बैटरी को 14.40 के High Boost Voltage से चार्ज करता है, जिससे बैटरी का Internal Temperature बढ़ने लगता है, और बैटरी का पानी सूखने लगता ह और कभी-कभी बैटरी का Temperature इतना बढ़ जाता है कि धुआ भी निकलना शुरू हो जाता है, जो कि काफी हानिकारक होता है, Constant High Voltage से बैटरी चार्ज करने पे बिज़री का बिल भी बढ़ने लगता है, जब बाहर का Temperature 0 degree Celsius है, तो Normal Inverter बैटरी को फुल चार्ज नहीं कर पात क्यूंकि बैटरी का पानी जमना शुरू हो जाता है, बैटरी कम बैक अप देती है, Constant Under Charging की वज़े से एक टाइम ऐसा भी आता है जब बैटरी कभी उस लेवल से जाधा चार्ज नहीं हो पाती, इन कंडिशन्स की वज़े से हमें बैटरी को जाधा Boost Voltage से चार्ज करने की ज पर नॉर्वल इंवर्टर इस सिचुएशन पे भी बैटरी को 14.40 के Low Boost Voltage से चार्ज करता है, इन सारे प्रॉब्रम्स का एक ही सल्यूशन है, ATC, जिसको सुकैम ने पहली बार पूरे दुनिया में इंट्रिद्यूस किया है, Falcon Plus इस टेंपरेचर वायर के साथ आता है, ये वायर आपके बैटरी के साथ कनेक्ट हो जाता है, Falcon Plus को बताती है कि बैटरी के आस पास का टेंपरेचर क्या है, अगर बाहर का टेंपरेचर 40 डिग्री सेल्चिस है, तो Falcon Plus 14.40 के Boost Voltage से नहीं, बलकि 14.13 के Low Boost Voltage से चार्ज करता है इससे बैटरी कभी भी ओवर हीट या ओवर चार्ज नहीं होती और बार-बार पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती अगर बाहर 0 degree Celsius है तो Falcon Plus 14.40 के बूस्ट वोल्टेज से नहीं बलकि 14.85 के हाई बूस्ट वोल्टेज से चार्ज करती है इस फीचर से बैटरी की लाइफ कम से कम 6 माईने बढ़ जाती है और किसी भी टेंपरेचर पे बैटरी की चार्जिंग हमेशा ठीक होती है